नमस्कार दोस्तों, मैं अश्विनी पांडे, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो वीडियो बहुत जरूरी होने वाला है साइंस के प्रोस्पेक्टिव से, क्योंकि एक ऐसा उल्का पिंड है जो इन द फ्यूचर पृथ्वी से टकरा सकता है। इसकी पॉसिबिलिटी मानी जा रही है और ये काफ़ी बड़ा है। हालांकि उतना बड़ा नहीं है जितना आज से लगभग में चार दशमलव पाँच अरब साल पहले एक उल्का पिंड पृथ्वी से टकराया था, जिसमें डायनासोरस जैसे जानवरों की डेथ हो गई थी, फिर भी काफ़ी बड़ा है। और इसके बारे में स्टडी करने के लिए NASA ने एक अपना मिशन भी भेजा था जो सात साल बाद वापस आया है। अब आप इस वीडियो में देख सकते हो कि कुछ लोग कोई चीज़ उठाने के लिए जा रहे हैं इस रेगिस्तान में। ये कुछ लोग नॉर्मल लोग नहीं हैं, ये NASA के साइंटिस्ट हैं और जो सामान उठाने जा रहे हैं ये एक सैंपल है जो उस उल्का पिंड का है जो इन द फ्यूचर पृथ्वी से टकरा सकता है। इस बात की पॉसिबिलिटी मानी जाती है। जिस उल्का पिंड का ये सैंपल है इसको बोलते हैं asteroid बेन्नू। अमेरिकी स्पेस एजेंसी जो NASA है उसका एक capsule चौबीस सितंबर को, यानी कल की बात है, asteroid बेन्नू का सैंपल लेकर पृथ्वी पर गिरा और ये capsule अंतरिक्ष से सात साल के बाद asteroid का सैंपल लेकर अमेरिका के यूटा रेगिस्तान में उतरा है। देखो, जो इन लोगों ने अपना अंतरिक्ष यान भेजा था वो खुद नहीं आया है, उसने एक capsule ड्रॉप किया है, उसमें सैंपल है। इस सैंपल से ये जानकारी मिलेगी कि आज से चार दशमलव पाँच अरब साल पहले सूरज और सौरमंडल ग्रह कैसे बने थे। इसके अलावा ये भी जानकारी मिल सकती है कि पृथ्वी पर जीवन कैसे उत्पन्न हुआ, अगर ऐसा हुआ एक बार और पृथ्वी पर सब कुछ तबाह हो गया तो जीवन उत्पन्न कैसे हुआ था। NASA के अनुसार ये उन asteroid के बारे में जानकारी देगा जो भविष्य में पृथ्वी को प्रभावित कर सकते हैं। दो हज़ार सोलह में लॉन्च किया गया था ये मिशन। इस मिशन का नाम है O S I R E S Rex. देखो, ये एक ग्रीक देवता के नाम पे रखा गया है इस मिशन का नाम। ये शॉर्ट फॉर्म है, इसका लॉन्ग फॉर्म बहुत बड़ा होता है। इस मिशन को आठ सितंबर दो हज़ार सोलह को लॉन्च किया गया था। इसकी खास बात ये रही है कि इस मिशन के स्पेसक्राफ्ट ने धरती पर लैंडिंग के बिना ही capsule को यहाँ तक पहुंचाया है। और सिक्स रेक्स अंतरिक्ष यान ने पृथ्वी से लगभग में एक लाख किलोमीटर दूरी से ये सैंपल capsule छोड़ा था। करीब चार घंटे बाद भारतीय समय अनुसार लगभग में आठ बज के तेईस मिनट पर जमीन पर उतरा कल शाम को। इससे पहले ही यूटा के रेगिस्तान में ओसिरिस रेक्स और मिलिट्री रिकवरी टीम capsule के लिए मौजूद थी। asteroid बेन्नू के capsule को अब यूटा रेगिस्तान रेंज में एक अस्थायी क्लीन लैब में भेजा जाएगा और फिर आज से यानी सोमवार से सील बंद कंटेनर में ह्यूस्टन भेजा जाएगा। NASA के प्रमुख ने यह बताया है कि इसे जानकारी हासिल करने में कुछ सप्ताह लग जाएंगे। NASA अक्टूबर में इसकी जानकारी सार्वजनिक रूप से जारी करेगा। NASA के मुताबिक लगभग में ढाई सौ ग्राम इसमें सैंपल हो सकता है, यानी उस asteroid बेन्नू का कुछ भाग हो सकता है लगभग में ढाई सौ ग्राम के आसपास में। जिस उल्का पिंड ने डायनासोरों को पृथ्वी से ख़त्म कर दिया था उससे ये लगभग में बीस गुना छोटा है, लेकिन अगर ये पृथ्वी से कभी टकराए तो बड़ी तबाही हो सकती है, ऐसा वैज्ञानिकों का मानना है। ओसिरिस रेक्स अंतरिक्ष यान करीब चार सौ तैंतालीस करोड़ किलोमीटर की यात्रा करके लौटा है। इस मिशन के जो प्रोजेक्ट मैनेजर थे रिच बर्न्स, उनका मानना है कि पृथ्वी से टकराने की संभावना लगभग में सत्ताईस में से एक ही है। asteroid बेन्नू जो है वो उन्नीस सौ निन्यानवे में खोजा गया था। ये करीब चार दशमलव पाँच अरब साल पहले कार्बन रिच asteroid से टूटकर बना था और लट्टू की तरह दिखता है। इस capsule में जिस उल्कापिंड की मिट्टी का सैंपल है वो इक्कीस सौ बयासी में पृथ्वी से टकरा सकता है।